Hello students, I welcome all of you in KENE'S EDUCARE. Today we are learning about ratio and proportion. ये आपका चैप्टर है नाइन्थ मैथमेटिक्स का और आज हमारा लेक्चर नंबर फर्स्ट होगा। ओके, तो स्टूडेंट्स ऑलरेडी अपने प्रीवियस स्टैंडर्ड में यही चैप्टर इसी नेम से आपने पढ़ा था, Ratio and Proportion. ऑलरेडी आपको पता है Ratio क्या होता है, Proportion क्या होता है। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे इस पूरे चैप्टर में कौन-कौन सी बातें लर्न करेंगे एंड जस्ट हमने जो Ratio and Proportion लर्न किया है उसे रिकॉल करेंगे। तो स्टूडेंट देखिए, इस चैप्टर में हम देखेंगे Ratio का मतलब क्या होता है, प्रॉपर्टीज ऑफ Ratio देखेंगे, operation on equal ratio, theorem of equal ratio, continue proportion and K method क्या होती है, ये सभी चीज़ें हम इस पूरे चैप्टर में लर्न करेंगे। ओके, तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं एक एग्जाम्पल की हेल्प से यहाँ पर Ratio and Proportion का मतलब क्या होता है। ओके, अभी ऑलरेडी आपको पता है, अगर देखिए मुझे यहाँ पर एक नींबू शरबत बनाना है। ओके, आपने बनाई होगा नींबू शरबत। तो नींबू शरबत में कौन कौन से यहाँ पर चीज़ें लगती है, एक तो नींबू लगेगा, शुगर लगेगी, या तो आपको थोड़ा चीनी चाहिए तो चीनी, शुगर या तो चीनी, ओके, या तो नमक, थोड़ा सा नमक। अभी हम क्या करते हैं, जस्ट दो ही कंटेंट यहाँ पर लेते हैं, एक नींबू लेते हैं एंड यहाँ पर शुगर लेते हैं। ओके, लेमन प्लस यहाँ पर शुगर। अभी एक गिलास मुझे शरबत बनाने के लिए if I assume मुझे टू स्पून यहाँ पर देखिए फॉर एग्जाम्पल ग्राम में हम लेते हैं, अगर मुझे फिफ्टी ग्राम शुगर लगती है एंड यहाँ पर वन लेमन मुझे लगता है, ओके, वन ग्लास बनाने के लिए। अभी मुझे यहाँ पर टू ग्लास बनाना है और मुझे टेस्ट वही रखनी है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर टू ग्लास के लिए हंड्रेड ग्राम मुझे शुगर लेनी पड़ेगी एंड टू लेमन मुझे लेना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, यस, हमने इसका Proportion यहाँ पर इक्वल ही रखा, उसकी टेस्ट ना बदले। तो इसका मतलब क्या, देखिए Proportion मतलब यहाँ पर उसका जो प्रोपोर्शनेट में लिया हमने, ओके, फिफ्टी ग्राम का हमने क्या किया, अभी ट्वाइस कर दिया, इसे ट्वाइस कर दिया और इसे भी ट्वाइस कर दिया। मुझे टू ग्लास बनाने हैं, अभी मुझे फाइव ग्लास बनाने हैं। तो फाइव ग्लास करने के लिए क्या कर लेंगे हम यहाँ पर फाइव मतलब टू फिफ्टी ग्राम शुगर लेंगे एंड फाइव लेमन्स लेंगे, ओके, फाइव ग्लास बनाने के लिए। तो हमने क्या किया, यहाँ पर Proportion उनका सेम लिया, इसे तो यहाँ पर Proportion कहते हैं। अभी Ratio का मतलब क्या होता है, अभी मैंने फॉर एग्जाम्पल देखिए फिफ्टी डिवाइडेड बाय वन ये Ratio लिया, समथिंग डिवाइडेड बाय समथिंग, तो ये क्या होता है, Ratio हो जाता है। देखिए फिफ्टी अपॉन वन यहाँ पर फिफ्टी आ गया, मतलब ये Ratio हो गया। फॉर एग्जांपल देखिए hundred divided by two, what we get, इसका इज इक्वल टू फिफ्टी आने वाला है। सो टू फिफ्टी डिवाइडेड बाय फाइव, इसका आंसर क्या आने वाला है, फिफ्टी आने वाला है। मतलब यहाँ पर Ratio इनका क्या है, सेम है और ये सभी इक्वली Proportion में है। Proportion की बात आई समझ में आई थिंक आपको। तो ऑलरेडी हमने ये चीज़ें ऑलरेडी प्रीवियस स्टैंडर्ड में लर्न की है, तो आपको Proportion अभी समझ में आ चुका होगा। उनमें हमने दे-, उसमें हमने देखा था इनवर्स Proportion क्या होता है, डायरेक्ट Proportion क्या होता है, तो उसे हम जस्ट रिकॉल करेंगे आगे आने वाले स्लाइड्स में।
तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखिए, the rava laddu prepared by Vimal are tasty, for which she takes 1 bowl of ghee, 3 bowls of rava and 2 bowls of sugar. अभी जस्ट देखिए स्टूडेंट्स, ऑलरेडी हमने प्रीवियस स्टैंडर्ड में जस्ट 2 क्वांटिटी का ही यहाँ पर क्वांटिटीज का यहाँ पर Ratio देखा था। अभी यहाँ पर 3 क्वांटिटीज भी आ सकती है, because यहाँ पर देखिए कोई भी मुझे प्रिपरेशन करना है, फॉर एग्जांपल एनी डिश बनानी तो यहाँ पर 3 आइटम्स थोड़ी ना हम उसमें डालते हैं, तो यहाँ पर बहुत सारे चीज़ें हम उसमें डाल सकते हैं, तो उसका भी प्रोपोर्शनेट होता है। सो देयरफॉर यहाँ पर Proportion जो है तो ज़्यादा चीज़ों का भी हो सकता है, ठीक है। तो 1 बाउल घी है, 3 बाउल्स रवा है एंड 2 बाउल्स यहाँ पर शुगर है। स्टूडेंट देखिए यहाँ पर घी वर्सेस रवा, इसका Ratio देखिए क्या आता है। So therefore we write down, हम यहाँ पर लिखते हैं Proportion of rava and sugar, Proportion of rava and sugar. रवा कितना है यहाँ पर 3 बाउल्स है एंड शुगर कितना है यहाँ पर 2 बाउल्स है। ओके, सो हमें क्या करना है, रवा अपॉन शुगर है, मतलब 3 अपॉन 2। ओके, सो 3 अपॉन 2 यहाँ पर आ जाएगा, इसका Ratio आ गया। ओके, रवा अपॉन शुगर, तो इसका देखिए हम कैसे लिखते हैं, थ्री एस टू टू ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अभी मुझे यहाँ पर देखिए रवा जो उसकी क्वांटिटी अभी 12 यूनिट्स उसकी लेनी है, यहाँ पर मुझे रवा की क्वांटिटी यहाँ पर 12 यूनिट्स लेनी है, तो शुगर कितना लेना पड़ेगा यहाँ पर। So therefore how we calculate, we already know that अगर यहाँ पर इनका कॉमन मल्टीपल आता है तो यहाँ पर वही वैल्यू रहता है, उसका Proportion जो उसका Ratio है वही कांस्टेंट रहता है। For example if I multiply this value by k and this value by k, तो के के कैंसिल होके वही वैल्यू रहती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक कॉमन मल्टीपल सी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अभी देखिए इसका Ratio क्या आता है, तो three upon two is equal to, अभी यहाँ पर 12 यूनिट्स मैंने लिया है, मतलब वी ऑलरेडी नो दैट यहाँ पर इनका Ratio जो होता है क्या है, कांस्टेंट होता है। मतलब यहाँ पर रवा अपॉन अगर शुगर मैंने यहाँ पर एक्स एज्यूम किया तो इसका Ratio एंड इसका Ratio क्या होता है, सेम ही होता है। So I can write 12 upon x over here. Okay, so 3 upon 2 is equal to 12 upon x. So therefore we can easily find out the value of x. So x 3x is equal to 12 multiply by 2, so x is equal to क्या आ जाएगा, 12 multiply by 2 divided by 3, 3 1 जा 3 4 जा 4 2 जा 8, x is equal to we get 8, मतलब 8 बाउल्स ऑफ शुगर मुझे यहाँ पर लगेगी। X की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पर, यहाँ पर 8 आ गई। तो इसे हमें क्या पता चला, सो देयरफॉर हम यहाँ पर कॉमन मल्टीपल जो वैल्यू डालते हैं तो यहाँ पर ये क्या होता है, कांस्टेंट ही, उसका जो Ratio होता है वो ऑलवेज कांस्टेंट ही रहता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट। तो नेक्स्ट है यहाँ पर Ratio एंड Proportion. जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया यहाँ पर क्वांटिटीज यहाँ पर दो ही नहीं रहती, यहाँ पर ज़्यादा भी हो सकती है। अभी भी देखिए यहाँ पर मैंने घी, रवा एंड शुगर, इसका Ratio मुझे Proportion में लिखना है। So Proportion of, Proportion ऑफ किसका, घी का, देन उसके बाद रवा एंड शुगर, ठीक है। अभी घी है 1 बाउल, रवा है 3 बाउल्स एंड शुगर है 2 बाउल्स, मतलब one S two three S two two. देखिए यहाँ पर 3 क्वांटिटीज का यहाँ पर Proportion आ गया। अभी मुझे यहाँ पर जो रवा है उस मुझे इसे 6 बाउल्स यहाँ पर बनाना है। ओके, 6 बाउल मुझे यहाँ पर रवा लेना है। तो यहाँ पर देखिए उसके Proportion में मुझे क्या करना पड़ेगा, घी एंड शुगर ये भी मुझे लेना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया यहाँ पर 3 मल्टीप्लाई बाय 2 किया, तो मतलब यहाँ पर ट्वाइस बना दिया, मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा multiply by 2, so I will get 4 and यहाँ पर आ जाता है 2, मतलब two S two six x, six x two four. तो ये बन जाता है इसका Ratio. तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक कॉमन मल्टीपल ले लिया। इसका कॉमन मल्टीपल कौन है यहाँ पर, तो 2 है। देखिए आई बात समझ में, तो यहाँ पर कॉमन मल्टीपल क्या आ गया, यहाँ पर के आ गया। हम यहाँ पर के भी कह सकते हैं, एम भी कह सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर के एज्यूम करते हैं, तो के की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पर 2 आ गई। मैंने जस्ट क्या किया, इसे रवा को यहाँ पर ट्वाइस कर दिया, तो उसके Proportion में यहाँ पर शुगर एंड घी भी मुझे उसके Proportion ही लेना पड़ेगा। ओके, तो रवा मैंने यहाँ पर 6 बाउल ले लिया और घी just only 1 and sugar only 2 bowls ले, तो ऐसे नहीं चलेगा। ओके, सो देयरफॉर मुझे इसे भी Proportion में लेना पड़ेगा, इस क्वान्टिटी को भी मुझे यहाँ पर Proportion में ही लेना पड़ेगा। Okay, so therefore we can write as, देखिए यहाँ पर सो 1, देखिए 3 मल्टीप्लाई बाय यहाँ पर मैंने के वैल्यू ली इज इक्वल टू 6 आ गया, मतलब three K is equal to six, one multiply by K is equal to two, K की वैल्यू क्या है 2 है। ओके, एंड यहाँ पर 2 multiply by K is equal to 4। आई बात समझ में? तो यहाँ पे ये कंसेप्ट आपको समझ में आ चुकी होगी। अभी देखते हैं नेक्स्ट वन। तो देखिए यहाँ पर और एक हम Ratio ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर two S two, three S two, seven S two four, यहाँ पर ये Ratio लिया है। ओके, अभी हम क्या करते हैं, इसका कॉमन मल्टीपल जो है, जो हमने के वैल्यू लिया था, यहाँ पर इसे एज्यूम करते हैं एम। ओके, सो देयरफॉर हम यहाँ पर कॉमन मल्टीपल यहाँ पर एम अगर एज्यूम करते हैं, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, so 2 multiply by M, 3 multiply by M, 7 multiply by M and 4 multiply by M. अभी देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने एम क्यों लिया, यहाँ पर कॉमन मल्टीपल क्यों लिया, तो इसे पहले अंडरस्टैंड कर लेते हैं। ऑलरेडी we know that यहाँ पर Ratio कैसे आता है, मतलब फॉर एग्जाम्पल 50 डिवाइडेड बाय यहाँ पर हम लेते हैं 70, ओके, 50 डिवाइडेड बाय 70, तो हम यहाँ पर इसका Ratio 50 एस टू 7 ऐसे लिख सकते हैं नहीं, बिकॉज यहाँ पर देखिए 0 0 कैंसिल होकर हम यहाँ पर इसका Ratio क्या लिखेंगे, five S to seven. But ये एक्चुअल में क्या वैल्यू थी, 50 एंड 70 था, बट हमने इसे Ratio में कन्वर्ट किया तो फाइव एस टू सेवन हो गया। इसका मतलब ये जो वैल्यू है यहाँ पर चेंज भी हो सकती है, इसका कॉमन मल्टीपल यहाँ पर चेंज भी हो सकता है, तो वही तो हमने किया यहाँ पर। तो इसका जो कॉमन मल्टीपल यहाँ पर कॉमन, कॉमन मल्टीपल कौन था यहाँ पर 10 था, मतलब 5 multiply by 10 and 7 multiply by 10। If I do 5 multiply by 10, 7 multiply by 10, I will get this value. मतलब 10 का यहाँ पर just I will write 10, यहाँ पर हमने एम लिख दिया, तो five M upon seven M. आई बात समझ, तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्या किया, two M, three M, seven M and four M यहाँ पर लिख दिया। आई बात समझ में आती है, अभी कंसेप्ट आपको समझ में आ चुके होंगे। अभी देखिए मुझे यहाँ पर m की वैल्यू अगर फाइंड आउट करनी हो, ओके, अगर यहाँ पर मुझे m की वैल्यू फाइंड आउट करनी हो, आपको ये सभी जो वैल्यू इनकी एडिशन अगर पता हो, अभी हम एज्यूम करते हैं इनके एडिशन 48 होता है, यहाँ पर इजीली हम m की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो two m plus three m plus seven m plus four m, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखिए 50 प्लस 70, if I assume 50 and 70 के एडिशन क्या होती है, तो यहाँ पर 120 होती है, ठीक है, 50 एंड 70। अभी मैंने यहाँ पर 5 एंड 7 लिया है, इसका कॉमन मल्टीपल यहाँ पर एम एज्यूम किया, यहाँ पर कॉमन मल्टीपल एम एज्यूम किया। अभी मुझे यहाँ पर इसका कॉमन मल्टीपल पता नहीं है, जस्ट हमें पता है इसे एज्यूम करते हैं, ओके, ऑलरेडी हमें पता है ये 10 है, बट यहाँ पर एज्यूम करते हैं हमें पता नहीं है, ठीक है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो 50 एंड 70 का तो एडिशन मुझे पता है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, five m plus seven m is equal to one twenty, okay. अभी एम की वैल्यू कैसे लिखेंगे, तो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन आपको सॉल्व करना है। सो 5 प्लस 7 क्या होता है, 5 प्लस 7 हो जाएगा 12। So twelve m is equal to one twenty, I will get the value of m one twenty divided by twelve, so m is equal to आ जाता है 10। देखिए यहाँ पर कॉमन मल्टीपल क्या है, 10 है, मतलब यहाँ पर हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे फाइव एस टू सेवन, मतलब यहाँ पर five multiply by ten and seven multiply by ten, I will get this value. तो सिमिलरली यहाँ पर देखिए इन सभी का मुझे एडिशन पता है 48 है। So two m plus three m plus seven m plus four m is equal to क्या आ जाएगा, देखिए इज इक्वल टू 48 आ जाएगा। तो इसके एडिशन क्या हो जाएगा, देखिए फाइव फाइव प्लस यहाँ पर four nine, nine plus seven यहाँ पर sixteen m is equal to forty eight. Okay, so therefore m is equal to I will get 48 divided by 16, 16 3 जा, तो m is equal to आता है 3। So what is the value of m, it is 3। तो क्या हम यहाँ पर जो वैल्यू है नंबर है आइडेंटिफाई कर सकते कर सकते मतलब 2 multiply by 3 I will get 2 3 जा 6, तो यहाँ पर 6 आ गई पहली वैल्यू। Then उसके बाद 3 3 जा 9, तो सेकंड वैल्यू 9 है, 7 3 जा 21 एंड 4 3 जा 12। देखिए यहाँ पर कौन से नंबर थे, यहाँ पर 6 9 21 एंड 12। ओके, तो आइए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। तो फर्स्ट एग्जाम्पल है the proportion of compound of nitrogen, phosphorus and potassium in a certain fertilizer is eighteen S to eighteen S to ten. Here compound of nitrogen is 18%, compound of phosphorus is 18% and that of potassium is 10%. Remaining part of other substances. Okay, find the weight of each of the above compounds in 20 kg fertilizer. यहाँ पर 20 kg fertilizer, उसमें हमें यहाँ पर सभी का मतलब यहाँ पर नाइट्रोजन कितने केजी लगेगा, फॉस्फोरस कितने केजी लगेगा, पोटेशियम कितने पर यहाँ पर केजी लगेगा, हमें यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है। ओके, तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए उनका Ratio हमें पता है, प्रोपोर्शनेट उसका पता है एंड यहाँ पर परसेंटेज भी पता है, ठीक है। तो देखिए 18 plus 18, 18 plus 18 plus 10, we get 18 to जा यहाँ पर 36, यहाँ पर 46 आ जाएगा। ओके, एंड रिमेनिंग जो है यहाँ पर रिमेनिंग कितने परसेंट आ जाएगा, 54% अदर कंपाउंड है। ओके, अभी मुझे यहाँ पर इनके सभी की वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट करनी है और टोटल यहाँ पर 20 केजी हमें ऑलरेडी पता है। ओके, अभी Eighteen S to eighteen S to ten, मतलब यहाँ पर हमने क्या किया, 18% नाइट्रोजन कंपाउंड है, 18% फॉस्फोरस कंपाउंड है, देन उसके बाद पोटेशियम 10%। तो क्या हम यहाँ पर इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं? यस कर सकते हैं। हमें क्या करना पड़ेगा, 20 के जैसे यहाँ पर 18% निकालना पड़ेगा। So therefore how we calculate, so therefore first we write down nitrogen, okay, nitrogen compound, और हम ऐसे लिख सकते हैं weight of, okay, weight of nitrogen compound is equal to क्या हो जाएगा, 18% ऑफ टोटल, मतलब 18 divided by 100 multiply by 20। So therefore 1 0 1 0 cancel, 2 1 जा 2 5 जा। सो देयरफॉर देखिए 18 बाय 5, 18 बाय 5, तो देखिए 5 3 जा, देन यहाँ पर 3 आ गया, मतलब 5 6 जा पॉइंट सिक्स, मतलब 3.6 के जी यहाँ पर वैल्यू आ गई। सो नाइट्रोजन कंपाउंड का वेट क्या है यहाँ पर 3.6 के जी आ गया। ओके, अभी पोटेशियम एंड फॉस्फोरस वो निकालते हैं, तो वेट ऑफ, अभी वेट ऑफ फॉस्फोरस क्या आ जाए, तो फॉस्फोरस इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, 18 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय यहाँ पर 20 के जी, क्योंकि वो उसमें से भी 18 के जी है। So therefore we already know that यहाँ पर 18% निकाला तो इसकी वैल्यू क्या आने वाली है, 3.6 के जी आने वाली है। ओके, एंड यहाँ पर रिमेनिंग क्या है, वेट ऑफ, वेट ऑफ यहाँ पर पोटेशियम बचा है, तो उसका भी लिखते हैं पोटेशियम इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, यहाँ पर देखिए 20 के जी, मतलब यहाँ पर इसका 10%, तो 100 multiply by 20, 1 0 1 0 1 0 1 0 cancel, so we get 2 kg. So what is the value, 3.6, 3.6 and 2 kg। ठीक है, यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर इजीली इसका जो वेट है यहाँ पर आइडेंटिफाई किया। ठीक है, आई बात समझ में। तो आइए देखते हैं, जस्ट रिकॉल करते हैं डायरेक्ट Proportion क्या होता है एंड इनवर्स Proportion क्या होता है। ओके, अभी a car covers a distance of a 10 kilometre consuming 1 litre of petrol. It will cover a distance of 20 multiplied by 10, 200 kilometer consuming 20 liter of petrol. Okay, we already know that what is the formula of speed. Speed is equal to क्या होता है, speed is equal to distance upon time. देखिए ये भूलना नहीं है। So consuming 40 liter of petrol, it will cover a distance of 40 multiplied by 10, 400 kilometer. देखिए यहाँ पर 20 लीटर पे यहाँ पर 200 किलोमीटर, 40 लीटर पे यहाँ पर 400 kilometre. If I take 60 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये बढ़ जाएगा। मतलब जैसे मैं यहाँ पर वैल्यू बढ़ाते जा रहा हूँ, यहाँ पर उसके Proportion में सेकंड वैल्यू भी यहाँ पर क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो पेट्रोल के क्वांटिटी में यहाँ पर बढ़ी तो उसके Proportion में यहाँ पर डिस्टेंस भी बढ़ गया। 20 लीटर लिया तो 200 किलोमीटर जाएगी, 40 लीटर लिया तो 400 किलोमीटर ले जाएगी। ओके, सो देयरफॉर इसका मतलब क्या हो गया, ये जो वैल्यू ये Proportion में है। ओके, देखिए यहाँ पर इनका ratio 1 upon 10 I will get 1 upon 10, 20 upon 200 I will get 1 upon 10, 40 upon 400 I will get 1 upon 10। मतलब डायरेक्ट Proportion में क्या होता है, x upon y is equal to k। इनका Ratio x upon y ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ऑलरेडी हमें पता है। अगर देखिए एक वैल्यू यहाँ पर बढ़ा दी तो उसके Proportion में सेकेंड वैल्यू भी क्या हो रही है यहाँ पर बढ़ रही है, तो उसे ही कहते हैं डायरेक्ट Proportion. ये डायरेक्टली बढ़ रहा है, ठीक है। तो the Ratio of consumption, देखिए हम ऐसे भी लिख सकते हैं, डायरेक्ट Proportion को हमें ऑलरेडी पता है, हमने कैसे लिखा था, x is directly proportional to y, कैसे लिखेंगे, x alpha y। इसका मतलब क्या होता है, x जो है यहाँ पर डायरेक्टली Proportion है किसके साथ, y के साथ। सो देयरफॉर we assume, यहाँ पर कांस्टेंट हम यहाँ पर एज्यूम करते हैं k, सो देयरफॉर y यहाँ पर इस साइड पे लिख के आते हैं, तो x upon y, alpha के जगह पर is equal to का साइन लेंगे और यहाँ पर k, तो x upon y is equal to k आता है, ठीक है। तो इसे कहते हैं direct Proportion. The Ratio of consumption of petrol in a litre, the distance covered by the car in kilometres is constant. Okay, in such case it is said that two quantities are in a direct Proportion और इन डायरेक्ट वेरिएशन। आई बात समझ में? तो ये ऑलरेडी आपने लर्न किया है लास्ट स्टैंडर्ड में, जस्ट हमने उसे रिकॉल किया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, इनका Ratio क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो x अपॉन वाई यहाँ पर भी कांस्टेंट है, x अपॉन वाई यहाँ पर कांस्टेंट है, x अपॉन वाई यहाँ पर कांस्टेंट, ठीक है। तो इसका न्यूमेरिकल कैसे आते हैं, देखिए अभी आपको यहाँ पर इसका Ratio पता है और यहाँ पर एक वैल्यू दे दी, उसके बाद आपको 20 लीटर्स यहाँ पर कहा दिया, यहाँ पर इसके डिस्टेंस आपको फाइंड आउट करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सो वन अपॉन टेन आपका Ratio है, मतलब x upon y is equal to one upon ten. Already आपको x की वैल्यू क्या पता है, 20 है, तो आप यहाँ पर y की वैल्यू इजीली फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे आपको ये न्यूमेरिकल में ये जो थिंक यहाँ पर अप्लाई करनी है, ठीक है। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट वन। नेक्स्ट है यहाँ पर इनवर्स Proportion. अभी जैसे मैंने आपको ऑलरेडी फॉर्मूला दिया कि स्पीड is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। अभी डिस्टेंस is equal to क्या होता है, speed multiply by time. Okay, अभी a car takes 2 hours to cover a distance of 100 kilometre at the speed of 50 kilometre per hour. A bullock cart यहाँ पर travels 5 kilometre in 1 hour to cover distance of 100 kilometre at the speed of 5 kilometre per hour. The bullock cart takes 20 hours. Okay, अभी जैसे मैं आपको यहाँ पर देखिए स्पीड अगर यहाँ पर कम हो जाएगा तो ऑब्वियसली जो हमें डिस्टेंस कवर करना है 100 किलोमीटर, ये ऑब्वियसली ज़्यादा टाइम लगेगा। जैसे देखिए फॉर एग्जांपल आपको ए टू बी जाना है, okay, A to place B तक जाना है, इसका दूरी यहाँ पर हम एज्यूम करते हैं कि 100 किलोमीटर यहाँ पर इसकी दूरी है, ठीक है। आप यहाँ पर A to B by train से जा सकते हैं, बाय बस से जा सकते हैं, then आप पैदल भी जा सकते हैं, या तो आप यहाँ पर बुलक कार्ट से भी जा सकते हैं, या तो बाइक से भी जा सकते हैं, ठीक है। अब ये ट्रेन का स्पीड कितना है, ट्रेन का if I assume train का स्पीड है 100 kilometre per hour, 100 kilometre per hour का तो आप ए टू बी डिस्टेंस जो यहाँ पर 1 आवर में कवर कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर बस का स्पीड है यहाँ पर 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, 60 किलोमीटर पर आवर मतलब यहाँ पर स्पीड कम हो गया तो आपको ये ए टू बी जाने वाला टाइम जो यहाँ पर क्या लगेगा, कम लगेगा ज़्यादा लगेगा? ये आपको 1 आवर से ज़्यादा लगने वाला है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर पैदल चले गए 10 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, इस स्पीड से चले गए 10 किलोमीटर पर आवर के, मतलब पैदल जा रहे, तो ए टू बी आपको डिस्टेंस कवर करने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा ना? यस, आपको यहाँ पर ज़्यादा टाइम लगने वाला है। मतलब देखिए यहाँ पर जो किलोमीटर जो स्पीड है आपकी वैल्यू कम हो रही है, बट आपको उसका टाइम यहाँ पर क्या हो रहा है, ज़्यादा लग रहा है। मतलब ये जो वैल्यू यहाँ पर इनवर्स Proportion में है, मतलब यहाँ पर x, यहाँ पर if I write in mathematical words x is inversely proportional with y। X क्या है यहाँ पर, x जो है यहाँ पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब x की वैल्यू अगर if I increase तो y यहाँ पर रिड्यूस हो रहा है। अगर यहाँ पर देखिए वाइस वर्सा में से भी कह सकते हैं, if I reduce the value of x तो y की वैल्यू क्या होने वाली है, बढ़ने वाली है। फॉर एग्जाम्पल देखिए if I increase speed, मैंने स्पीड बढ़ा दिया तो यहाँ पर डिस्टेंस को जो टाइम लगने वाला है वो क्या लगने वाला है, कम लगने वाला है। If I reduce the speed, मैंने स्पीड कम कर दिया तो यहाँ पर जो टाइम है ज़्यादा लगने वाला है। मतलब क्या है, एक चीज़ बढ़ गई तो एक चीज़ घट जाती है, एक चीज़ घट गई तो यहाँ पर दूसरी चीज़ यहाँ पर बढ़ जाती है। तो ये क्या हो जाएगा, इनवर्सली Proportion में हो जाएगा। और यहाँ पर क्या होता है, तो मुझे यहाँ पर जो अल्फा साइन निकाल के मुझे यहाँ पर इक्वल टू का साइन लेना, तो y को इस साइड पे लेता तो x multiply by y is equal to k, मतलब इनका प्रोडक्ट यहाँ पर क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्पीड यहाँ पर 50 किलोमीटर पर आवर, इसलिए तो यहाँ पर देखिए बुलक कार्ट का 5 किलोमीटर का है, ओके। सो 50 यहाँ पर दिया है स्पीड, यहाँ पर मैंने लिखा है, ठीक है, कार का और बुलक कार्ट का, ओके। यहाँ पर टाइम लगता है 2 आवर्स, यहाँ पर 20 आवर्स। तो यहाँ पर देखिए x multiply by, if I do 50 multiply by 2, यहाँ पर क्या आता है 100 ही आ जाएगा। 5 multiply by 20 I will get 100। सो मतलब x multiply by इनका प्रोडक्ट यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है। Hence we see that product of speed of the vehicle and the time is constant. In such case it is said that quantities are in inverse proportion और इनवर्स वेरिएशन में है, ऐसे हम कह सकते हैं, ठीक है। आई बात समझ में तो आती है, ये कंसेप्ट आपको समझ में आ चुकी होगी। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट वन। तो अभी हमें देखना है प्रॉपर्टीज ऑफ Ratio। अभी Ratio के कौन कौन से प्रॉपर्टी, तो फर्स्ट वन देखिए, Ratio of a numbers A and B is written as A as to B और ए अपॉन बी, मतलब ए एज टू बी के ऐसे फॉर्म में लिख सकते हैं या तो ए अपॉन बी के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। A is called predecessor, okay. यहाँ पर हम कह सकते हैं ए जो यहाँ पर टर्म है उसे हम क्या कहते हैं, प्रेडिसेसर कहते हैं फर्स्ट टर्म, एंड बी को हम कहते हैं सक्सेसर। क्या कहते हैं, सक्सेसर कहते हैं सेकेंड टर्म, और यहाँ पर प्रेडिसेसर यहाँ पर कहते हैं ए टर्म को, ओके। ये, ये क्या है, ये प्रेडिसेसर है और ये सक्सेसर, प्रेडिसेसर और यहाँ पर सक्सेसर, ओके। तो सेकेंड प्रॉपर्टी देखिए, in the Ratio of two numbers if the second term यहाँ पर 100 है then it is known as percentage. जैसे हमने ऑलरेडी देखा, अगर यहाँ पर देखिए Ratio में 18 अपॉन 100 मैंने यहाँ पर लिखा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये 18% यहाँ पर हो जाएगा, because already we know that how to calculate the percentage, okay. तो 18 अपॉन 100 लिखा तो यहाँ पर 18% हो जाएगा, ओके। सो यहाँ पर डिवाइड में यहाँ पर अगर 100 वैल्यू हो, okay, in the Ratio of the two numbers if the second term is 100 then it is known as percentage, उसे हम क्या कहते हैं, परसेंटेज कहते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट वन देखिए, the Ratio remain unchange if its terms are multiplied और divided by non zero number. जैसे मैं ऑलरेडी आपको बताया, यहाँ पर के टर्म देखिए थ्री अपॉन फोर, If I multiply numerator and denominator by two से, मैंने 2 से यहाँ पर मल्टीप्लाई किया तो I will get six upon eight. Again I will multiply this value by three, तो नाइन अपॉन यहाँ पर ट्वेल्व आता है। मतलब यहाँ पर इफ आई, यहाँ पर देखिए मैंने डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर इसका आंसर जो है यहाँ पर सेम ही होता है। तो इस, तो इसका Ratio क्या होता है, सेम ही होता है, ठीक है। आई बात समझ में, तो के क्या है यहाँ पर नॉन जीरो नंबर है, ठीक है। ये बात ध्यान में रखनी है, नॉन जीरो, ये जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। So therefore A S to B I can write A K S to B K. वैसे यहाँ पर A S to B S to C, A K S to B K S to C K, okay. मतलब यहाँ पर कॉमन मल्टीप्लाई यहाँ पर के है, इसका यहाँ पर कॉमन मल्टीप्लाई के है, यहाँ पर इसका कॉमन मल्टीप्लाई के। ऑलरेडी हमने इसका न्यूमेरिकल भी देखा था, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट वन। नेक्स्ट है the quantities taken in the ratio must be express in the same unit. ये बात भूलनी नहीं है। यहाँ पर जो क्वांटिटीज हमने लिया है express in the same unit, जैसे कि यहाँ पर देखिए 50 किलोमीटर पर आवर हमने इसका स्पीड ले लिया, तो यहाँ पर आपको जो स्पीड सेकेंड लेना है वो आपको किलोमीटर पर आवर में ही लेना है, किलोमीटर पर मिनट में आपको यूनिट चेंज नहीं करना। तो आपको देखना है कि इसका यूनिट सेम है क्या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वांटिटीज लिया है ratio must be express in the same unit, ठीक है। सो नेक्स्ट वन देखिए, the ratio of the two quantities is unitless because देखिए यहाँ पर क्या होता है, for example ratio of the two K G and three hundred gram, it is not two as to three, हम यहाँ पर नहीं, नहीं ले सकते बिकॉज यहाँ पर ये ग्राम में है और ये के जी में है, ठीक है। So therefore I will need to be convert, या तो हम 300 को यहाँ पर के जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, या तो 2 को हम के जी को यहाँ पर ग्राम में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब 2000 divided by 300, so I will get यहाँ पर देखिए क्या आ जाएगा, सो twenty as to three, okay. So already हमें पता है, देखिए यहाँ पर के जी, के जी क्या, यहाँ पर इसका के जी यूनिट और इसका के जी यूनिट कैंसिल हो जाएगा। सो इसका Ratio क्या होता है, यूनिट लेस होता है, ठीक है। सो Ratio को कोई यूनिट नहीं होता, ठीक है। ये बात आपको भूलनी नहीं है, okay. So now we see next one. देखिए यहाँ पर कुछ एग्जांपल से उसे अंडरस्टैंड कर लेते हैं। The ratio of ages of Seema and Rajshree is three as to one, the ratio of ages of Rajshree and Atul is two as to three, then find the ratio of ages of Seema, Rajshree and Atul. हमें क्या करना है, Ratio फाइंड आउट करना है एजेस का, किसका, सीमा का भी, देन उसके बाद राजेश्री, राजश्री का भी एंड यहाँ पर अतुल का भी, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर पहले हम लिखते हैं राजश्री का एज, यहाँ पर देखिए Rajshree age and Seema's age, यहाँ पर इसका ratio. So Seema age as to Rajshree age is equal to क्या है, थ्री एज टू वन है, ओके। एंड सिमिलरली यहाँ पर देखिए Rajshree and Atul, Rajshree as to Atul, इसकी वैल्यू क्या है, is equal to two S to three, ठीक है। मतलब ए एस टू बी है and B S to C है, ठीक है। अभी मुझे यहाँ पर तीनों का भी यहाँ पर Ratio लिखना है, तो इसका यहाँ पर बी जो क्वांटिटी है यहाँ पर सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बी यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 2 है, इसका मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, सो मुझे यहाँ पर इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2 से। So I will get Seema age upon Rajshree age is equal to 3 multiply by 2 upon 1 multiply by 2। So I will get 3 is 6, यहाँ पर 2 आ जाएगा, मतलब सिक्स एस टू टी टू आ गया, ठीक है, सिक्स एस टू टू। देखिए यहाँ पर ए बी यहाँ पर क्या है, A S to B six S to two है, बी सी क्या है टू एस टू थ्री, मतलब हम यहाँ पर लिख सकते हैं Seema Rajshree and Atul age का Ratio क्या हो जाएगा, देखिए six S to two S to यहाँ पर थ्री आ जाएगा। Okay, so therefore we write down, हम यहाँ पर लिख सकते हैं therefore Seema age S to Rajshree age S to, यहाँ पर क्या आ जाएगा Atul age is equal to six S to two S to three यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ चुका होगा। देखते हैं नेक्स्ट वन। देखिए स्टूडेंट यहाँ पर एग्जांपल नंबर 2 है, the length of rectangular field is 1.2 kilometre and breadth यहाँ पर 400 मीटर दिया है। Find the Ratio of length to breadth. Okay, so कैसे फाइंड आउट करेंगे, सो लेंथ अपॉन ब्रेड्थ क्या वैल्यू दिया है यहाँ पर, देखिए ये किलोमीटर में है, ये यहाँ पर मीटर में है, ये भूलना नहीं आपको। यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, लेंथ को यहाँ पर एज ओ मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो 400 मीटर को आपको किलोमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर किलोमीटर का मीटर कन्वर्ट यहाँ पर इजी है, ठीक है। So therefore I will write 1.2 multiply by, we already know that 1 kilometre is equal to 1000 metre, so multiply by 1000 divided by 400। Okay, so therefore 10 10 cancel हो जाएगा, अगेन 10 10 कैंसिल हो जाएगा, तो 1.2 मल्टीप्लाई बाय 10 I will get 12, यहाँ पर डिवाइड बाय 4, 4 1 जा 4 3 जा, so I will get three S to one. Okay, three S to one यहाँ पर इसका Ratio आ जाएगा। Okay, so now we solve next one. तो एग्जांपल नंबर 3 देखिए, the Ratio of expenditure and income of Mahesh is three S to five, find the percentage of expenses to his income. हमें क्या करना है, परसेंटेज में फाइंड आउट करना है। वी ऑलरेडी नो that अगर यहाँ पर इसका जो B value, for example A upon B लिखा है, तो बी अगर यहाँ पर 100 में आता है तो ये इसके हम डायरेक्टली परसेंटेज में लिख सकते हैं। सो देखिए इसका Ratio क्या है, so I will write over here expenditure upon income Is equal to three S to five यहाँ पर है। ओके, मुझे यहाँ पर डिनोमिनेटर में हंड्रेड लाना, मतलब यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी करना पड़ेगा। सो देयरफॉर थ्री टू ज़ा सिक्स, यहाँ पर सिक्सटी आ गया, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। सो वन यहाँ पर देखिए हम डायरेक्टली लिख सकते हैं, यहाँ पर क्या लिखेंगे सिक्सटी परसेंट यहाँ पर लिखेंगे। ओके, सो देयरफॉर सिक्सटी परसेंट, यहाँ पर सिक्सटी परसेंट क्यों आ गए, तो sixty upon hundred multiply by hundred. Okay, hundred hundred get cancel, sixty percent I will write over here. Okay, so what is the value यहाँ पर, Mahesh spend sixty percent of his income. Okay, so Mahesh spends sixty percent of his income. Okay, आई बात समझ में तो आती है, ये कंसेप्ट आपको समझ में आ चुकी होगी। तो स्टूडेंट्स आज के इस लेक्चर में हमने क्या देखा, आज के लेक्चर में देखा what is the properties of ratio, then उसके बाद इनवर्स Proportion, डायरेक्ट Proportion क्या होता है, जस्ट उसे हमने रिकॉल किया, ठीक है। सो आई थिंक ये सभी कंसेप्ट आपको समझ में आ चुकी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।